तो बड्वाटाप्व ऑ्फिस वर्क इन तो यहार अगर आप तो ख़जार एकी में लैपटाप लेना चाहते हैं अगर आपका बज़र कम है 30,000 अगर आपका बज़र चालीस थाज़र से भी कम है उस बज़र रेंच की भी आज हम बात करेंगे स्टार्ड करेंगे 35,000 से and मैं 45,000 के budget तक मैं आपको laptop बताऊंगा जितना भी आपका प्राजर जो भी specification आपको चाहिए आप चाह सकते होगर आपने MS Office पर काम करना है जब कोई heavy software पर काम करना है आप easily normally कर सोगोगे तो start करते हैं बात करते हैं number 5 number 5 की बात करूं number 5 पर यार मैंने रखी है MI Notebook 14 को तो सबसे पहले मैं आपको बता दो इसको number 5 पर रखने का एक reason है वो यह reason देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं लेकिन upgrade करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में minus point आ जाता है अगर इसके मैं price range की बात करूं आपको 41,000 के budget में MI Notebook 14 देखने को मिल जाते है इसका display quality बहुत ही है build quality बहुत अगरी मिल जाते है उसके साथ साथ भी अगर आप data इंट्रीस करते हो जाए अगर आपका काम कोई ऐसा आपको keyboard पे जाधा काम करना पड़ता है आपके लिए यह best deal हो जकते है प्लस आपको full HD प्लस इसके साथ web camera free देखने को मिल जाता है तो plus point तो इस laptop के देखने को मिल जाता है लेकिन minus point भी आपको देखने को मिल जाता है अगर आपने इस पर gaming वारा भी करनी है आप कर सकते है इसके graphic card की बात को आपको दो देखने को मिलेंगे आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाता है आपको MX350 2GB भी देखने को मिल जाता है लेकिन 2GB का जो price है वो जादा increase हो जाता है वो आपको 47,000 के budget में देखने को मिल जाता है तो इस budget energy में अपने price range से वो बहुत आगे निकल जाता है design look वेकर अभी बहुत है यह display quality भी बहुत अगरी मिल जाते है लेकिन मैंने आपको minus point बता दिया 8GB RAM मिल जाते है लेकिन अपर grade आप उसको नहीं कर सकते है जो कि सच में एक minus point देखने को मिल जाता है आप जा सकते हैं अभी बात करें इसके थोड़ी सी main specification की थोड़ा से मैं आपको deeply बता देता हूं तो यह display की बातों को 14 inch full HD plus display देखने को मिल जाती है जो की anti-glade display प्रसाइसर की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है तो प्रसाइसर बहुत अगरा है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है SSD का benefit यह होता है अगर आप data अगरा ज्यादा ट्रांसफर करते हो वह बहुत जल्दी हो जाता है एस comparison किया जाए HDD के साथ ठीक है graphic card की बात करो आपको Intel UHD graphic card देखने को मिल जाता है प्लस आपको MX350 भी मिल जाएगा 2GB के साथ लेकिन उसका प्राइज आपके बजट से अपपर चल जाएगा ठीक है तो आपके लिए बहुत अगरा आप जा सकते हो मैंने लिंक प्रवाइड किया आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा अभी आगे बात करते है आपको आपको आगे पता चल जाएगा लेकिन अगर मैं बात करूँ एच्पी फॉर्ण की तो यार ये लैप्टॉप आपको मतलो तो ब्लैक कलर में इसका कलर बहुत उट करता ठीक है मैं आपको रिक्मेंड भी करना जाता हूँ अगर आपने लेना है तो ब्लैक कलर मुझे जाधा सी उट लगा आप उसके और जा सकते हो प्लस आपको फॉर्ण एंच की डिस्पले देखने को मिल जाती जो की 16 रिफ्रेश करने हैं या अगर आपने डेली यूज के लिए इस लैक्टाप को लेना है तो आप ले सकते हो इसली नॉर्मली आप काम कर सकता आपको कोई भी इस्यू नहीं आने वाली यार आपको आई थ्री देखने को मिल जाता है टैंथ जिरेशन के साथ वह भी सच में बहुत जादा ठीक है आप जा सकते हो HP 14 के और अभी बात कर लेते हैं थोड़ी सी इसकी में स्पेसिलिकेशन तो यह डिस्प्ली की बातों को 14 फुल एस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाते हैं जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है प्रसाइसर की बातों को आई थ्री 10 जमरेशन के साथ में म आपको कहाना चाहता हूं कि आप आई थ्री 11 जमरेशन के और चल जाए ना विकास वो लेटेस्ट प्रसाइसर है उसके आप प्रतों कोई प्रसाइसर ही नहीं अभी आरा ठीक है स्टोरेज की बात करूं आपको 8 GB मिल जाती है आप अपग्रेट कर सकतो 16 GB तक प्लस आपको 256 GB अपको 17 घर की बात करूं आपको Teresa Um इसते के साथ टेक है टीकर वह अपना जो स्टूरेज फ़ोह लहता है रम से खीक है अगर आब मतलब आपको काम कर रहे हो ग्राफिक कार्ड को कोई जरूरत बढ़ती है रैम की जा स्टोरेज की तो वो रैम से ही लेगा उसका कोई अपना स्टोरेज नहीं देखने को मलता तो उसको कहते है इंटिग्रेटेड डैडिकेटेड होते है जिसकी अपनी स्टोरेज होती है लाइक 2GB, 4GB, 8GB जितना भी कर देता है प्राइस की बात को आपको 40,500 के बदर में HP 14 देखने को मिल जाता है तो मैंने आपको बता दिया प्लस मैं आपको कहा देना चाहता हूं भी अगर आप भी उन बंदव में से आते हैं जिनको HP या Dell का ही लैप्टॉप चाहिए मैं आपको कहा चाहता हूं कि आप HP 14 के और जा सकते हैं मैं आपको प्लस ये भी कहना चाहता हूं अगर आपने लेना है HP का लैप्टॉप ही लेना है तो भाई आपको रिक्मेंड करना जाता हूं आप आप 11th generation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पेकर सब्सक्राइं ब्लाक कर बहुत से ही लगता है अगर क लैप्टॉप की बात करूं सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसका प्राइज बहुत ज्यादा सही है आपको 37,000 के बज़र में लिनोवो आइडियापट स्लिम 3 आई देखने को मिल जाता है प्लस इसके साथ आपको लिनोवो बैग भी देखने को मिल जाता ह है मैं आपको स्पेसिफिकेशन बता देता हूं आपको आई 3 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ उसके बाद आपको 8GB RAM मिल जाएगी जिसको आप एक्स्पेंडेबल कर जकते हो 12GB तक प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन तो यहार में स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया लिनोवो आइडिया बैट स्लिम 3 आई कि यह स्पेसिफिकेशन के अकौर्डिंग बहुत ज्यादा तगड़ा है प्राइस के अकौर्डिंग बहुत ज्यादा सही है जो बैक देखने को मिलता है उसका प्राइस 2000 देखने को मिलता अगर आप सर्च आउट करना चाहते हो आप देखने हो बढ़ाई इसके कलर वगारा बहुत प्यार हैं आपको बहुत पसंद आने वाला है प्लस एक ट्रस्टेड ब्रेंड है टॉप प्रेंड में से आता है तो बहुत अगर आपने इस लैप्टॉप के और जाना है आप जा सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूं यह ट्वॉटी सब्सक्राइबार आपको फिंगर प्रिंट ग्लस आपको फिंगर्फ ती देखने को मिलेगी मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आपको प्लस यह तीन प्लस आपको फॉर टू फाइवाइब का बैटरी बैक पर वाइड कर देता है अगर मैं इसकी वेड की बात करूं आपको वान केजी एट हंडड़ ग्राम में असूस वीवोगिक अल्टरा फिफ्टिंग देखने को मिल जाता है मैं आपको जो में स्पैस्टिकेशन है थोड़ जरेशन के साथ मिलता स्टोरेज की बातने को एडपी राम मिल जाती है अपस्प्रेइड आप शिक्सीं जीबी तक कर सकते हो प्लस आपको फिफ्टी-फिश्टि ग्वी शिवी लीग को मिल जाती हूं अगर आपको यह लिगने को मिलते यार उसकी और बिलकुल भी मत जाना अगर अगर आपने 256 ले ली ना वह भी बहुत जाता था यह अगर आपने डाटा अगरा ट्रांसफर करना जल्दी कर देता है इसका पैरिजन किया जाए एक ड के साथ यह ग्राफिक कार्ड की बात करों आपको इंती ग्राफिक जाता है प्रेडिस रिखस्तं की बात करों विन्टू टेम मिल जाते है प्रस आपको मेंस ऑफसे में 2019 वर्जान बैंट्री इन प्रवाट करते है उन अप को पहले बता दिया कि आपको 41,000 के बज़ेरे म मैं आपको इतना कहताना चाता हूँ अगर आपका ब्रेट चालिस हजार से अपर नहीं जा सकता है लेकिन अगर आप देखने को मिल जाता है तो अगर आपने चाहिए अगर आपने ऐसा स्टूरेंट यूज़ करना है उसके बाद भी अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टियर यूज़ करना है जाते हो नॉर्मल सैटिंग पर आपने पर वीडियो एक्टिंग करने है यह लैप्टॉप आपके लिए पोफ्रेक्ट डील हो सकता है एंड यह आपको 45,000 के बजर में मिल जागा मैं इसका लिंक प्रवाइड कर दूँगा कई पर इसकी ऑफर बगारा भी लगती रहती है और भी सरस्ते में देखने को मिल जाता है लेकिन अभी इसकी ऑफर बगारा नहीं देखने को मिलती है लेक आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 12GB SSD देखने को मिल जाती है ग्राफिक काड की बात को नवीडिया G4 MX350 देखने को मिलता है जो की 2GB के साथ आता है प्रेडिन सेस्टें की बात करो आपको विंडू 10 मिल जाती है बैंटरिं की बात ओंको 8 आवर्स का बैंटरी लाग पर व ज्यादा भी कर देगा भी अगर आप ज्यादा यूज ही नहीं करोगे तो बैंटरी जो बैंटरी है वो ज्यादा नहीं लगने वाली ठीका सी बीजी बात है नौर्मल बात है ठीक है प्राइस की बात करूं आपको 45,000 के बज़र में इस सेर इस्पायर फाइब देखने को ब इस ड्वालपर काम करना स्टूड़न और ऑफिस बर के लिए चाहिए अगर आप टीचर तो पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए भी यह लैप्टॉप पर फेक्ट डील हो सकती है आप इस लैप्टॉप के और जा सकते है अगर आपका बज़र 40,000 के बज़र पाइब बता करना जाते है, जैसे भी कहरा आप लिए यहीं पर हो जाते है अरुपि अगर आपको मेरे वडिच लगािये यार वीडियो को लाइक करता थे इसके सब्सक्रme वीडियो को लें लिंक बख पे निए इस स्कार्ण के लाइक हैं